राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel K S Radhe Krishna Shringar में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम सभी रोजाना भगवान जी की पूजा करते हैं। पूजा करते समय हमें अलग अलग शकुन दिखाई देते हैं। कभी भगवान जी पे चढ़ाया हुआ फूल गिर जाता है, कभी भगवान जी के सामने जलाया हुआ दीपक बुझ जाता है या कभी और तेजी से जलने लगता है। कभी कभी हवन की अग्नि अपने आप से तेज होने लगती है। इन सभी शकुनों द्वारा भगवान जी हमें कुछ संकेत देते हैं। हम सभी भगवान जी की पूजा करते हैं तो हमारे मन में प्रश्न उठता है कि भगवान जी ने हमारी पूजा स्वीकार की है या नहीं की, भगवान जी हम पर प्रसन्न हैं या फिर हमने कोई ऐसी गलती कर दी है जिससे भगवान हमसे नाराज हैं। कभी-कभी जीवन में ऐसा वक्त आता है कि जब हमें लगता है कि भगवान जी ने हमारा साथ छोड़ दिया है। ऐसे में हम बहुत परेशान रहने लगते हैं। हमें यह समझ नहीं आता कि भगवान जी ने हमारी पूजा स्वीकार की है या नहीं की। आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही संकेतों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनसे आप पता कर सकते हैं कि भगवान जी की आप पर कृपा है और भगवान जी आपके घर आ चुके हैं। दोस्तों, हम सभी रोज भगवान जी की पूजा अवश्य करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि पूजा करते समय भगवान जी अपनी दिव्य शक्तियों द्वारा हमको संकेत देते हैं। आपको बता दें कि जब हम पूजा करते हैं तो एक विशेष प्रकार की ऊर्जा हमारे चारों ओर एक घेरा बना लेती है। इस बात की पुष्टि कई बार विज्ञान में भी की जा चुकी है और इसी ऊर्जा के जरिए हम परमात्मा से जुड़ जाते हैं। लेकिन यह तभी मुमकिन होता है जब हम सच्चे दिल से पूजा पाठ करते हों। जब हम पूजा के समय भगवान जी से प्रार्थना कर रहे होते हैं तब हमें विशेष प्रकार के संकेत मिलते हैं। इन संकेतों से हम पता कर सकते हैं कि परमात्मा हमसे खुश हैं क्योंकि हमारी प्रार्थना उनके पास सच्चे दिल से पहुंच रही है। दोस्तों, अगर परमात्मा की मूर्ति पर चढ़ाया हुआ फूल पूजा करते समय आपकी तरफ गिरता है तो इसका अर्थ है कि परमात्मा आपकी इच्छा जरूर पूरी करेंगे और परमात्मा का आशीर्वाद आपके ऊपर बना हुआ है। आप अपने जीवन में जो भी कुछ कर रहे हैं ये उस बात का संकेत है कि वह आपके भविष्य के लिए पूरी तरह से अच्छा है और आपको निरंतर प्रयासरत होना चाहिए। दूसरा संकेत है पूजा पाठ करते समय यदि आपके घर कोई ऐसा व्यक्ति आए जो आपके लिए कोई उपहार या धन लाया हो तो आपको समझ लेना चाहिए कि इसमें परमात्मा की ही कृपा है जो आप पर विशेष आशीर्वाद बनाए है।
दोस्तों, माना जाता है कि अतिथि देवो भव, यानी कि घर आए सभी मेहमान भगवान का रूप होते हैं। लेकिन आपको बता दें कि यदि कोई आगंतुक मेहमान आपके घर पूजा या आरती के समय आता है तो उसे परमात्मा का रूप या संदेश माना जाता है। इसलिए एक बात आप हमेशा ध्यान रखें कि घर आए किसी भी मेहमान का कभी भी तिरस्कार ना करें। दोस्तों, हम सभी पूजा करते समय रोजाना दीपक जरूर जलाते हैं। यदि आपके द्वारा जलाई गई जोत जरूरत से ज़्यादा बढ़ जाए या ऊपर की ओर उठने लगे, दीपक की लौ बिना हवा के ही हिलने लगे, इसका मतलब है परमात्मा आपसे खुश हैं और आपकी प्रार्थना को स्वीकार कर रहे हैं। दीपक की तरह ही हम सभी पूजा में रोज अगरबत्ती और धूपबत्ती भी जलाते हैं। अगरबत्ती या धूपबत्ती का निकला हुआ धुआं अगर परमात्मा की सूरत की तरफ जाए, यानी कि भगवान जी की तरफ जाए, या फिर धुएं से ओम की या फिर कोई और आकृति बने, यह भी एक शुभ शगुन माना जाता है। इससे पता चलता है कि परमात्मा की आप पर कृपा है। साथ ही अगर आपके घर में खुशबू वाली अगरबत्ती या धूपबत्ती जलाने से पहले ही घर महकने लगे तो इससे भी परमात्मा की कृपा का पता चलता है। दोस्तों, भगवान भले ही दुनिया के हर कोने में हों, लेकिन उनका साया केवल कुछ ही लोगों को देखने को मिलता है। तो यदि अगर आपके घर में आरती के समय आपको घंटियों की आवाज़ सुनाई दे या पूजा करते समय आपके घर में कोई आगंतुक मेहमान, ब्राह्मण या कोई भिखारी आ जाए तो आपको यह परमात्मा का संकेत मानना चाहिए और उसे कभी भी खाली हाथ नहीं भेजना चाहिए। ये है पूजा के समय के संकेत। अगर आप इस समय संकट में हैं तो आपको बता दें, इन सभी संकेतों का मतलब यह भी है कि आपके अच्छे दिन आने वाले हैं। इन सभी संकेतों का एक ही अर्थ है कि दिव्य शक्तियां आपके साथ हैं और परमात्मा आपसे बेहद खुश हैं। साथ ही वह आपको कुछ संदेश देना चाह रहे हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। और हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल ks3 radhe-krishna shringar को Subscribe करना ना भूलें। Thanks for Watching. Radhe Radhe.